उस क्लास में लगबख 40 स्टुडेंट बैठेते हैं अचानक एक स्टुडेंट खड़ा हुआ और उसने भूत घवरातेवे प्रोफेसर से कहा सर मेरे पिताजी ने मेरे इस बर्थडे पर मुझे भूत कीमती घड़ी गिफ्ट में दी थी सर वो घड़ी अभी किसी ने चुरा ली तो प्रोफेसर ने अच्रत से कहा अभी कैसे चुरा लेगा बोले सर अभी जो पांच मिनट का ब्रेक हुआ था उसमें मैं अपनी घड़ी अपने टेबल पर रखके गया था और उसके बाद से वो घड़ी नहीं मिल रही है प्रोफेसर ने कहा उसके बाद कोई भी इस क्लास से गया और आया नहीं है इसका मतलब जिसने भी घड़ी उठाई है वो इसी क्लास में प्रोफेसर के मन में विचार आया कि इन लोगों को एक दूसरे के बारे में पता नहीं लगना चीए कि किसने घड़ी चुरी कि और प्रोफेसर ने कहा सब लोग अपनी अपनी आख में काली पट्टी बांद लिए और सब ने काली पट्टी आबांद ली लाइन से खड़े हो गए प्रोफेसर ने एके करके सब को यूँ हाथ लगाना शुरू किया और उस लड़के की चेब में घड़ी मिल गई प्रोफेसर ने चुप चप घड़ी निकाली घड़ी निकालके जो मालिक था मुस्कुराते वे उसके हाथ में दे दी और क्लास नॉर्मल चलने लगी किसी को नहीं पता चला अगले दो-तिन दिन तक वो लड़का घबराता रहा हडबराता रहा भैवीत रहा उसको डर था मेरी बात आज खुल जाएगी मेरा राज आज खुल जाएगा लेकिन किसी को पता नहीं चला दिरे दिरे वो सब कॉलेज से निकल गए बहुत साल बाद अब वो लड़का जिसने चोरी की थी वो अब एक बड़ा इंडस्ट्रियलिस हो चुगा था कॉलेज का रियूनियन का फंक्शन था वो उस फंक्शन में आता है वो अब एक सेलिब्रिटी सा है वो उस फंक्शन में आया और उसने अपने प्रोफेसर के पास जाके उसके पेर चुए अब प्रोफेसर से कहा सर मैं आज आपसे एक बात कहना चाहता हूं प्रफिसर ने कहा बोलो उस ने कहा सर मेरे जीवन पे आपका बहुत बड़ा करज है यदि आज मैं जिन्दा हूँ तो आपके कारण हूं प्रफिसर ने बोलो ऐसा क्यों उस ने खा सर आपको याद नहीं होगा एक बार आपकी क्लास में घड़ी चोरी हुई थी और आपने सब की जेब चेक की थी और मेरी जेब से वह घड़ी मिली थी लेकिन सर आपने उस दिन वो बात किसी से नहीं की मैंने निर्णे लिया था जदी उस दिन ये बात सब को पता लगी तो मैं सुसाइड कर लूँ सर आपने मुझे माफ कर दिया उस दिन आपने मेरी इज़्जत रख ली उस दिन आपने मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट रख ली मुझसे गलती हो गई थी सर लेकिन फिर भी आपने मेरा अपमानने किया मैंने अपनी आँखों में भी पट्टी लगा ली थी, ताकि मुझे भी नहीं पता चले मेरे कौन से स्टूडेंट ने ये काम किया है, मैं नहीं चाहता था, मेरे अपने किसी स्टूडेंट की वेल्यू मेरी नजरों में हल्की हो, या मैं किसी के साथ दुर्वेहार करूँ, ये सुनते ही, वो लड़का जो अब एक नामी इंडस्ट्रियलिस्ट था, उसकी आखों में आसु आगया और वो प्रोफेसर के गले लगके दो मिनट तक बतरा, यही तो अधवुत मानता है, किसी की गल्ती पता चलते वे भी माफ कर देना, किसी को इग्नोर कर देना, उसको उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट बचाने का मौका दे देना, पता होते वे कि ये कल्परिट है उस वक्त जाने देना ताकि उसको सुधरने का उसर मिल सके अपना चेहरा उचा करके चलने का उसर मिल सके आज के इस यूग में जा हर व्यक्ति किसी ने किसी की गल्ती ढूंड रहा है परिवार में माबाप की गल्ती भाई की गल्ती जीवन सा कर सके माफ करना और माफी मांगना कि कायर नहीं कर सकते यह शक्तिशाली लोगों को का आप है साथियों इस कहानी ने मुझे इतना इंस्पायर किया एक प्रोफिसर जो यह नहीं चाहता कि उसका स्टूडेंट उसकी नजरों से गिरें क्या ऐसे लोगों की समाज भुजर्वत जहां पर हम लोगों की गलतिया होने के बावजूद उनको इंसान मानके उनको मिट्टी का पुत्रा मानके उनको माफ कर सके हमारे भाई से गलती हुई हमारे पाटनर से गलती हुई हमारे जीवन साती से गलती हुई हमारे किसी और फैमली मेंबर से गलती हुई रिलेटिव स मानता नहीं गल्तियों को इगनोर करना और सामने वाले को अपना सम्मान बचाने का मौका देना मानता है यदि आप भी हर दिन ये गल्ती करते हैं अपने आस पास के लोगों का दोश ढूंडते हैं